बस अब आपको नॉर्मल कैश बैक तो मिले गा ही, बस आप हाई गाईज आज हम लोग बात करने हैं लें जिनी की and with जिनी, you don't have to find cashback, but cashback will find you इसके साथ जोड़ा एक 100% cashback offer भी बताने वाला हूँ तो इस वीडियो को end तक जरूर देखिएगा तो जिनी है क्या? इसके बारे मैं डीटेल में बात करेंगे आगे फिलाल इसको डाउनलोड करने के लिए नीचे दी हुए description लिंक पे क्लिक करें और फिर डाउनलोड वाले बटन को क्लिक करें क्लिक करते ही Chrome Web Store पेज एक नए टाब में open हो जाएगा अब आपको Add to Chrome पे क्लिक करना है और बस 21 टेप इस टूलबार को इंस्टॉल करने के दिनी के Features और Users समझाने के लिए मैंने मिंत्रा पेज ओपन किया है आप देख सकते हैं टॉप राइट कॉर्णर में एक ग्लू बॉक्स है जिसमें लिखा है Active 8% Zingoy Cashback मिंत्रा offers and coupons को देखने के लिए आप details पे क्लिक कर सकते हैं और एक new small size tab open हो जाएगा जिसमें आप quick browse कर सकते हैं और अगर आपको मिंत्रा से shopping करनी तो आपको सिर्फ activate 8% cashback पे क्लिक करना है और तो आप automatically Zingoy Cashback earn कर सकते हैं मिंत्रा shopping पर और अब आप देख सकते हैं right side में tracking 8% Zingoy Cashback शो कर रहा है जो पहले activate 8% Zingoy Cashback शो कर रहा था इसका मतलब है आपको Zingoy open करके मिंत्रा page search करके shop and earn वाले बटन पे क्लिक करने की जरुवत नहीं है आप कोई भी store खोलिए और जिनी आपको guide करेगा कि इस store पे आप Zingoy Cashback earn कर सकते हैं जो पहले आप miss कर देते हैं और जिनी से आपका time भी बहुत save होगा क्योंकि इससे आप सिर्फ एक click से Cashback earn कर सकते हैं इसके लिए आपको Zingoy पे सिर्फ login करके रखना होगा आपको कोई additional step करने की जरुवत नहीं है यह automatically track हो जाएगा और बाकी Cashback के साथ show करेगा अब आते हैं बहुत ही special offer पे तो guys अगर आप Zingy को 2-7 November के बीच में install करके transaction करेंगे तो आपको 100% cashback मिलेगा up to 25 रूपीज आपको सिर्फ 2 simple steps करना है पहला Zingy को install करना कर यह वीडियो पसंदे तो इस वीडियो को like करके channel को subscribe करो मैं मिलता हूँ next video में next offer के साथ until next time keep sharing keep saving